दोस्तों अब हम क्वेश्चनेयर मेथड देखेंगे। तो इसमें बेसिकली होता क्या है, तो इसमें क्वेश्चनेयर में क्या कहते हैं कि एक ना क्वेश्चन होते हैं एक प्री सेट ऑर्डर में, जैसे एक दो नाम आपको याद करने हैं, गोल्डथॉर्प और, और लेकवुड। तो इसमें क्या करते हैं, एक क्वेश्चनेयर इस तरीके के वन टू थ्री फोर करके ऐसे क्वेश्चनेयर होंगे, उनका एक ऑर्डर होगा और वो फेस टू फेस सेटिंग में इंटरव्यूअर के द्वारा लिए जाएँगे। जैसे कि गोल्डथॉर्प और ले, और लेकवुड जो मैंने कहा है, उनका नाम याद रखना एफ्लुएंट वर्कर स्टडी में। तो इसका बेनिफिट क्या होता है कि देखिए जो आपका रिसर्चर होगा वो कंट्रोल कर सकता है और वो जो रिस्पॉन्सेज, जैसे अगर कोई आप किसी को, अब दो ऑप्शन है आपके पास, एक तो आप फेस टू फेस सेटिंग में कर लो या तो फिर लोगों को पोस्ट कर दो। जब आप पोस्ट करोगे तो ज़रूरी थोड़ी लोग कुछ भी, किसी भी क्वेश्चन का कुछ भी आंसर लिख के भेज देंगे, आपके साथ शैतानी भी हो सकती है। पर जो फेस टू फेस होता है ना मेथड, उसमें आप हमेशा उसको इंडल्ज करके रख सकते हो और उससे एक करेक्ट आंसर की उम्मीद कर सकते हो, ठीक है। तो फिर ये पोस्ट कार्ड बेस्ड है, तो, तो बट इसमें नेगेटिव वही होगा कि रिसर्चर बायस होगा कि क्वेश्चन क्या पूछने हैं। फिर उसके बाद पोस्ट कार्ड मेथड है, इसकी बहुत कम कंप्लायंस रेट आता है, बस ये दिक्कत है। और गैलप के लेसन है, मतलब ये बोलता है गैलप लेसन ये बोलता है कि देखो जो भी आपके डाटा गैदरिंग और पैरामीटर्स है ना, वो पूरे एक्सपेरिमेंट में सेम रहने चाहिए। अगर लेट से आप टेम्पोरल स्टडी कर रहे हो नाइनटीन नाइन्टीज़ और टू थाउजेंड में आके देख रहे हो, तो अगर आप पैरामीटर्स ही चेंज कर दोगे तो वो फिर उसकी रिलायबिलिटी कम हो जाएगी स्टडी की, ठीक है। अब क्वेश्चन दो तरीके के हो सकते हैं, एक तो ओपन एंडेड, एक क्लोज एंडेड। आप उसको पूछ लो हाँ जी तू कैसा फील कर रहा है। फिर दूसरा है आप उसको पूछो हाँ जी तू इनमें से वन से टेन की नंबर में बता कि तू कैसा फील कर रहा है। तो एक तरीके से ना मतलब आप उसको एमसीक्यू फॉर्मेट में भी दे सकते हो और आप उसको ना मतलब क्लो ओपन एंडेड की बस जैसे यूपीएससी देती है कि क्वेश्चन पूछ लेती है, आप नीचे लिखते हो, ठीक है। तो लिमिटेशन क्या है? लिमिटेशन ये है कि यार अब देखो इसमें क्वेश्चन में ना जो आप लीडिंग क्वेश्चन पूछोगे, अब आप कुछ तय तो करके गए नहीं हो, वो आप क्वेश्चन उसके आंसर से ही इलिसिट कर रहे हो, तो फिर थोड़ा सा ना मतलब ये आ जाता है कि जो बंदा होता है वो प्रोजेक्टेड बिहेवियर शो करने की कोशिश करता है कि मतलब ज़रूरी नहीं होता है कि वो मतलब उसका एक्चुअल बिहेवियर वही हो, पर वो बस शो करता है अपने आप को एक आइडियल बनाने की कोशिश करता है उस सिचुएशन में। और काफ़ी बार देखा गया है कि जो पोस्टल सर्वे होता है ना उसमें कंप्लायंस रेट्स अस्सी परसेंट से कम ही आता है, मतलब अस्सी परसेंट लोग रिस्पॉन्ड ही नहीं करते हैं। और कैल्विन, ये केविन क्लैंसी है, इनकी स्टडी बोलती है कि यार मतलब जितने भी उन्होंने डिफरेंट क्लासेस, सोशल क्लासेस ली ना, उनके डिफरेंट रिस्पॉन्सेज आए थे। तो और इलिटरेट पॉपुलेशन में तो वैसे ही इंप्लीमेंट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया था। तो अब हम देखेंगे थोड़ी सी ना वैलिडिटी। अब दो नाम, तीन नाम आप याद रखें, पहले तो गोल्डथॉर्प और लेकवुड, फिर गैलप लेसन्स, फिर आप उसके बाद करें केविन क्लैंसी। तो केविन क्लैंसी ने बोला कि डिफरेंट सोशल क्लासेस है। अब वैलिडिटी देख लें, ठीक है। तो जो आ, सबसे बड़ी जो एक आ, इसकी वैलिडिटी का मेजर पॉइंट है वो इम्पोजिशन प्रॉब्लम कि रिसर्चर ऐसे हो सकता है कि जो रिसर्चर का व्यू पॉइंट है वो अपने क्वेश्चन से पहले ही उसको आइडिया दे दे, है ना। एक स्टेटमेंट दे के, जैसे यूपीएससी करती है, ये स्टेटमेंट देती है फिर आगे क्वेश्चन दे देती है, तो फिर मतलब एक आइडिया लग जाता है बंदे को कि ये पूछ किस टॉपिक से रहा है। फिर आ, रिसर्चर को ऑलरेडी पहले से ही मतलब एक बहुत सारे डिफरेंट टॉपिक्स है, उसमें से इंपॉर्टेंट कौन सा टॉपिक है ये चूज़ करना ही बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। फिर आप देखो ना कि आपको एक Questionnaires है, अगर आपको लिखती मतलब रिटर्न फॉर्म में मिल गया कि आपने उसको दे दिया, तो आप किस तरीके से जब वो क्वेश्चन लिख रहा है आप ये थोड़ी एडमिनिस्टर कर सकते हो उसकी इमोशंस क्या है। जब वो बता रहा होगा उसी चीज़ को उसकी इमोशंस बाहर आएंगी और इंटरप्रिटेशन बाहर आएगी, वो यहाँ पे थोड़ी सी लैगिंग होती है। अब फिर उसके बाद ये जो रिलीजियस बिलीफ है, अब कई चीज़ें आप उसमें लिख ही नहीं सकते जो आप एक्चुअली में वर्बली क्राफ्टली पूछ सकते हो किसी से, है ना, डिपेंडिंग ऑन की रीजनल उसके ओवरटोन्स क्या है। फिर वैलिडिटी की अब ज़रूरी थोड़ी है कि पीपल्स झूठ ही सच ही बोलेंगे, झूठ भी तो बोलते हैं, निन्यानवे नाइन्टी परसेंट लोग तो झूठ ही बोलते हैं। फिर उसके बाद मिडिल क्लास, अब कुछ टर्म्स ही ऐसी हैं जो एम्बिगुअस हैं, मतलब जिनका कोई स्पेसिफिक मीनिंग ही नहीं है। जैसे सोशोलॉजी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आप डिफाइन ही नहीं करते कि मीनिंग क्या है उसका, जैसे वर्किंग क्लास, मिडिल क्लास और ये सब। फिर आ, आपको ये जैसे ऊपर हमने देखा था ना कि मतलब इनकी स्टडी थी कि केविन क्लैंसी की कि डिफरेंट सोशल क्लासेस है, तो रिसर्चर को डिफरेंट सोशल क्लासेस की ना थोड़ी नॉलेज होनी चाहिए कि वो है क्या। तो अब अब हम इनके एडवांटेजेस और एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस देख लेते हैं। तो इसमें आएगा आपके पास आ, कि सबसे पहले क्विक है, हाँ जी पहले से ही आपने तय करके गए हो तो सब कुछ आपको पता है। अनस्ट्रक्चर्ड में क्या था, कुछ आप तय करके जाते नहीं थे तो कुछ पता नहीं था। फिर एक स्टैंडर्ड डाटा मिलता है, मतलब आप स्टैंडर्ड डाटा की आप उसको सभी बंदों से, जैसे रोडीज़ की इंटरव्यू में होता है एक स्टैंडर्ड सा डाटा मिल जाता है, वो उसमें से उठा लेते हैं, जिनके यूनिक रिप्लाईज होते हैं उनको उठा के बेइज्जती कराने के लिए भेज देते हैं। तो रिलायबल होता है, हाँ जी मतलब सिमिलर रिजल्ट है, अगर कोई और रिसर्चर भी वही डाटा को करेगा तो वही सेम डाटा मिलेगा, क्योंकि जी मतलब सेट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है ना, तो रिसर्चर की क्वालिटी के ऊपर डिपेंड नहीं करेगा ये। फिर कोई नई थ्योरीज पैदा हो सकती हैं कि और कंपैरिजन हो सकता है डिफरेंट ग्रुप्स के बीच में अगर डाटा को अच्छे से चूज़ किया जाए। अब डिसएडवांटेज देख लेते हैं कि काफ़ी बार ऐसे होता है कि जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्लियर नहीं होते, जैसे या फिर कोई रीजनल लैंग्वेज में नहीं होंगे तो फिर ये भी दिक्कत आ सकती है। फिर आपको अगर स्ट्रक्चर्ड इंटरव्यू रखनी है तो फिर उसमें आप एक्स्ट्रा क्वेश्चन कैसे पूछोगे, तो वो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा। फिर काफ़ी बार क्या होता है कि जो क्वेश्चन है वो बनाएगा ही ऐसे, जैसे लेट से मैं एक क्वेश्चन बनाता हूँ, often poverty has socio economic overtones, critically evaluate. तो मतलब इससे पता लग गया ना कि मैंने पहले ही आपको सिर्फ दो ही डायमेंशन दी है, वो है socio economic nature of poverty. तो आप मतलब यही सोचोगे कि यार मतलब एक तरीके से मेरा जो झुकाव है वो सोशो इकोनॉमिक की तरफ ज़्यादा है, और जो मेन फैक्टर्स होते हैं ना उसके जो बैकग्राउंड फैक्टर्स है, अंडरग्राउंड ओवरटर्न्स है, वो मैंने मतलब किए ही नहीं। तो ये एक तरीके से वो क्वेश्चंस भी दिखा सकते हैं कि रिसर्चर क्या सोचता है। तो दोस्तों इस लेक्चर में ना हम यही करेंगे। इसके अगले लेक्चर में आपको ना मैं सर्वे मेथड काफ़ी इंपॉर्टेंट बताऊंगा। ये सर्वे मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दस मार्कर बीस मार्कर में पूछा जाता है। तो बने रहिए मेरे साथ, है ना।